हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो? हमको लग रहा है कि आप लोग सब ठीक ठाक ही होंगे। चलिए भाई, आज एक <clears throat> वीडियो लेके आए हैं जो कि व्हील से रिलेटेड है। रेलवे में जो भी हम लोग का सी एन डब्ल्यू डिपार्टमेंट जो कि मैकेनिकल में आता है, उनके लिए ये वीडियो <clears throat> ये जानकारी शायद ही अच्छा ही काम होगा। जो कि आप अपना तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि कोई डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम में तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि आप <clears throat> हेल्पर से जा रहे हैं टेक थ्री में, या tech three, tech two, tech one से जा रहे हैं, आप लोग जेई में जा रहे हैं, या जेई एसएससी से जा रहे हैं, ए डब्ल्यू एम में, ए एम ई में जा रहे हैं, इस सब के लिए शायद फ़ायदेमंद ये वीडियो हो सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि आप लोग जानते हैं, कोई भी नया व्हील या व्हील सेट जो भी व्हील एंड एक्सल प्लांट से बन के आता है, उसमें आर डी एस ओ का डिजाइन रहता है, उसी अनुसार उसका जो डायमेंशन है वो सब रहता है। जैसे कि व्हील एंड एक्सल सेट हो गया, उसके ऊपर आप लोग का बॉगी सेट होता है, उसके ऊपर ही कोच का बड्डी रहता है, तो संपूर्ण रूप से कोच कहलाता है। तो व्हील्स और जो एक्सेल है या व्हील सेट है, ये बेसिक है। अगर व्हील और व्हील सेट नहीं रहेगा, एक्सेल नहीं रहेगा, तो हम लोग कहाँ पर आपका बोगी सेट करेंगे या उसका ऊपर कोच सेट करेंगे। तो चलिए आर डी एस ओ design के अनुसार हर प्रकार का व्हील में, जो कि हम लोग का आई सी एफ कोच हो गया, एल एच बी कोच हो गया, गुड्स में हो गया, या तो इंजन में हो गया, ई एम में हो गया, मेमो में हो गया, इस सब में अलग अलग तरह के जो डायमेंशन वाला, डायमीटर वाला वो व्हील यूज होता है। जैसे कि जानकारी ले लेते हैं, चलिए चलते हैं आई सी एफ कोच में। आई सी एफ डिजाइन हो या आर सी एफ डिजाइन हो, उसमें जो नया चक्का रहेगा, जब भी सर्विस में इंट्रोड्यूस होगा, नया चक्का का डायमीटर 915 एम एम रहेगा और उसका कंडोमिंग रहेगा 825 एम एम। चलते हैं एल एच बी को। एल एच बी कोच में देखिए, एल एच बी में आपका नया डायमेंशन आ जाएगा 915 एम एम और कंडमिंग हो जाएगा आपका 855 एम एम। किसी किसी में देखिए 845 एम एम भी है। जैसे कि एग्जाम में कोई क्वेश्चन आता है, पकड़ लीजिए, उसमें आपका ऑप्शन रहेगा condemning wheel dia of L H B coach, उसमें अगर 855 भी मेंशन है, 845 भी मेंशन है, तो आपको 855 ही लेना है। ये लेटेस्ट अपडेट है। अगर कोई क्वेश्चन में 855 नहीं रह के अगर 845 रहता है तो आप 845 एम एम को ही लीजिए।
चलिए फिर गुड्स की तरफ चलते हैं। गुड्स में नया जो व्हील रहेगा उसका डायमीटर रहेगा एक हज़ार एम एम और जो कंडमिंग डायमीटर रहेगा नौ सौ छः एम एम, जो कि एक्सेप्ट वो रहा B L C wagon. B L C wagon में क्या होता है, छोटा चक्कर लगता है, बगी लो प्लेटफॉर्म कंटेनर है बी एल सी मतलब, तो उसमें जो चक्का रहेगा उसका साइज जो छोटा रहेगा, जैसे कि इसका डायमीटर छोटा रहेगा। बी एल सी में नया चक्का का जो डायमीटर रहेगा 840 एम एम होगा और कंडमिंग डायमीटर होगा 780 एम एम। इस तरह इंजन में चले जाते हैं लोकोमोटिव। लोकोमोटिव में देखिए नया डायमीटर हो जाएगा हज़ार बिरानवे एम एम, एक हज़ार बयानवे M, one zero nine two, और उसका कंडमिंग हो जाएगा एक हज़ार सोलह एम एम। इसको भी ज़रूर याद रखना है। इसके बाद आ जाइए E M U, electrical multiple unit, जो सब अर्बन एरिया में यूज होता है। तो उसका नया डायमेंशन ले लीजिए, नया डायमीटर हो जाएगा नौ सौ बावन एम एम और कंडोमिंग हो जाएगा आठ सौ संतावन, एट फिफ्टी सेवन एम। इसी सब तो मेमो में देखिए M E M U, main line electrical multiple unit, नया डायमेंशन आ जाएगा नौ सौ बावन M M, nine fifty two M M और कंडोमिंग हो जाएगा आठ सौ सतहत्तर एम एम। तो हम लोग अक्सर क्या करते हैं कि हम लोग चले जाते हैं जैसे कि I C F, L H B, goods, ये सब का याद करके जाते हैं, लेकिन, लेकिन अक्सर आ जाता है एग्जाम में लोकोमोटिव का आ जाएगा, ई एम यू का आ जाएगा, एम ई एम यू का आ जाएगा। तो यही चक्कर में हम लोग क्या करते हैं, लोकोमोटिव, ई एम यू और मेमो का हम लोग याद करना भूल जाते हैं। तो आप लोग ज़रूर इसको याद रखिए। जो भी डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम दे रहे हैं या हम लोग का डेली लाइफ में भी फील्ड में जो भी हम लोग का सी एन डब्ल्यू भाई लोग हैं जो भी काम कर रहे हैं, या तो व्हाट्सअप हो या तो अपन लाइन हो, तो ये व्हील का जो डायमीटर है उसको याद रखना बहुत ज़रूरी है। क्यों बोलने से जब एग्जामिनेशन होता है यही सब ही चेक करना पड़ता है। लास्ट में हम लोग जिसको कंडोम डिक्लेयर करेंगे या सर्विस से हटाएंगे तो इसका डायमेंशन आप लोग जानेंगे, उसका मेजरमेंट जानेंगे, तब ना आप लोग उसको कंडोम डिक्लेयर कर पाएंगे। और ये जो कंडोम सीमा है उससे कम तो हम लोग चलाने नहीं सकेंगे, तो इसीलिए बराबर उसको चेक करके जब भी मेंटेनेंस होता है इसको चेक करना है, चेक करके ही आप लोग गाड़ी को अलाउ कीजिए। चलिए दोस्तों ठीक है, कुछ अगर जानकारी मिल गया तो बहुत अच्छी चीज़ है। तो आप लोग अगर सोच रहे हैं कि ये जानकारी कुछ आपको काम में आ जाएगा, बहुत बड़ी बात है। तो चलिए इसको अगर आपका कोई फ्रेंड है वो जो कि आप लोग का सेम डिपार्टमेंट में हो, जिसको कि कुछ काम आ जाए, तो आप लोग उनको शेयर कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगा।